नमस्कार, मैं हूं अमीषा और आप देख रहे हैं FORUM4। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनावों को देख देश के राजनेता असल मुद्दों को कहीं भूल से गए हैं। अब राजनीति शिक्षा बेरोजगारी पर नहीं बल्कि मंदिर मस्जिद हिंदू मुस्लिम पर हो रही है और अब इन मुद्दों में टोपी की राजनीति भी शामिल हो गई है। जी हाँ, टोपी की राजनीति। ऐसा मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि इन बीते दिनों में नेताओं के मुंह से ये शब्द काफी सुनने को मिल रहा है। अभी कुछ दिन पहले उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य जालीदार टोपी पहनने वालों की बात कर रहे थे और उन्हें गुंडा बता रहे थे और अब प्रधानमंत्री ने भी टोपी वालों का जिक्र कर दिया है, जिस पर बवाल शुरू हो गया है क्योंकि pm modi के बयान पर पीएमओ का एक बड़ा पीएमओ एक बड़ा मुद्दा बन गया है। इस टिप्पणी पर विपक्ष तो अपनी प्रतिक्रिया दे ही रहा है और साथ में पीएमओ भी सवाल के कटघरे में खड़ा हो गया है। दरअसल प्रधानमंत्री मंगलवार को yogi आदित्यनाथ के गढ़ गोरखपुर में एम्स समेत कई परियोजना का उद्घाटन करने आए थे, जिसमें उन्होंने लंबा भाषण दिया और इस भाषण में उन्होंने समाजवादी पार्टी के akhilesh yadav पर अपने शब्दों से हमला किया। उन्होंने कहा कि याद रखिए, लाल टोपी वाले यूपी के लिए रेड अलर्ट है, यानी खतरे की घंटी। हालांकि प्रधानमंत्री ने akhilesh yadav और समाजवादी पार्टी का नाम नहीं लिया, लेकिन इशारों इशारों में तंज कस दिया। देखा जाए तो ये कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि ऐसी टिप्पणियां राजनेता एक दूसरे पर करते ही रहते हैं, लेकिन बड़ी बात यह है कि पीएमओ यानी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने प्रधानमंत्री के इस बयान को ट्वीट किया है, जो कि सरकारी हैंडल है, निजी हैंडल नहीं है। पीएमओ प्रधानमंत्री नहीं बल्कि प्रधानमंत्री कार्यालय का ट्विटर हैंडल है। इसी पर अब सियासत भी शुरू हो गई है और विपक्ष ने इसके चलते भाजपा को घेर भी लिया है। आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह ने एनडीटीवी से कहा, प्रधानमंत्री के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से इस तरह की भाषा का इस्तेमाल किया जाना गलत है। खुद मोदी जी काली टोपी लगाते हैं, उनकी पार्टी काली टोपी लगाती है, उनकी मातृ संस्था भी काली टोपी लगाती है। ये काली टोपी लगाने वाले काले दिमाग के साथ काला कानून लाते हैं। मुझे हैरानी नहीं होगी अगर वह लाल किला का नाम बदलकर काला किला कर दें। क्या वह 15 अगस्त को काला किला पर झंडा फहराएंगे? समाजवादी पार्टी सांसद जया बच्चन ने pm modi के बयान पर तंज कसते हुए कहा कि जब भी मौका मिलता है मैं लाल टोपी पहनती हूँ। पूरे बंगाल के चुनाव में मैंने लाल टोपी पहनी थी, मुझे लाल टोपी पर गर्व है, मैं काली टोपी नहीं पहनती। उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री के बोलने से क्या होता है, आपका काम बताएगा। आप 5 साल से वहां बैठे रहे, आपने क्या किया, ये पब्लिक बता देगी। वो घबराए हुए हैं, कुछ भी बोल रहे हैं। टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा ने कहा कि पीएमओ के हैंडल से ऐसे ट्वीट कैसे कर सकते हैं, ये जनता के पैसे से चलता है, पार्टी फंड से नहीं। पीएमओ सरकार दफ्तर है, निजी नहीं। पीएमओ के हैंडल से इस तरह की भाषा वाले ट्वीट करने का कोई तुक ही नहीं बनता। अगर आपको ये ट्वीट करना है तो अपने पर्सनल हैंडल से करें।
आरजेडी सांसद मनोज झा ने कहा, राजनीति शर्माई हुई है, न जाने क्या हुआ, आधिकारिक ट्विटर हैंडल से ट्वीट कर रहे हैं, हमने कभी भगवा पर टिप्पणी नहीं की। इस तरह लाल रंग पर टिप्पणी कर चुनाव को चुनाव को जोड़ना पीएम पद के मर्यादा के अनुरूप नहीं है। पीएम चुनाव के दौरान ज्यादा ही बदल जाते हैं। देश को दो पीएम चाहिए, एक चुनाव कराए, दूसरे सरकार चलाए। राज्यसभा की सांसद प्रियंका चतुर्वेदी ने ट्वीट किया, यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि पीएमओ हैंडल अब एक पार्टी के लिए राजनीतिक अभियान में शामिल है। हमें हमेशा हमेशा सोचा था कि प्रधानमंत्री सभी के लिए हैं, वोट की परवाह किए बिना, लेकिन यह स्पष्ट रूप से ऐसा नहीं है। वे रेखाएं भी धुंधली हो गई हैं। नरेश फर्नांडिस ने ट्वीट किया, क्या पीएमओ ने चुनाव प्रचार में जो क्या पीएमओ चुनाव प्रचार में शामिल हो गया है? नरेंद्र मोदी की इस टिप्पणी का जवाब देते हुए akhilesh yadav ने ट्वीट किया, भाजपा के लिए रेड अलर्ट है महंगाई का, बेरोजगारी बेकारी का, किसान मजदूर की बदहाली का, हाथरस लखीमपुर महिला व युवा उत्पीड़न का, बर, बर्बाद शिक्षा, व्यापार व स्वास्थ्य का और लाल टोपी का, क्योंकि वो ही इस बार भाजपा को सत्ता से बाहर करेगी। उन्होंने इस ट्वीट में कहा, लाल रंग, लाल का इंकलाब होगा, 22 में बदलाव होगा। ये तो रही विपक्ष की बात, लेकिन भाजपा हिंदू मुस्लिम के साथ क्या रंग की राजनीति भी करने लगी है? वाराणसी में पीएम दौरे के लिए तमाम इमारतों को गेरुआ रंग लगा जा रहा है, जिसके साथ साथ रातों रात बिना किसी की इजाजत के सफेद मस्जिद को भी गेरुआ रंग कर दिया गया और अब ये लाल टोपी वाली बात भी कही जा रही है। रंगों की इस राजनीति पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।
खबरों में बने रहने के लिए FORUM4 को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।